नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel youtube pathsala में। तो दोस्तों आज हम देखेंगे अगस्त और सितंबर माह का करंट अफेयर। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला है आज भारत ने चंद्रमा की सतह पर कदम रखे। तो बताने आपको कब जो है कदम रखे थे भारत ने चंद्रमा की सतह पर, तो ये रखे थे 23 अगस्त 2023 को। आगे देखते हैं, भारत चंद्रमा पर कदम रखने वाला विश्व का चौथा देश बना। तो कौन से नंबर का देश बना? चौथा। पहला जो है रूस हो गया, यूएसए अमेरिका हो गया, चाइना हो गया और चौथा देश भारत, जिसने जो है चंद्रमा की सतह पर कदम रखे। आगे देखते हैं, जबकि दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंडिंग करने वाला विश्व का पहला देश बना। तो भारत पहला देश है जिसने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर जो है सफलतापूर्वक जो है लैंडिंग करी। यही लैंडर का नाम, लैंडर का नाम जो है आपका विक्रम और रोवर का नाम, तो रोवर का नाम है प्रज्ञान। चलिए अगला देखते हैं। अगला है इसरो ने 30 जुलाई 2023 को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से P S L V C fifty six यान से किस देश के जो है सात सैटेलाइटों का सफल प्रक्षेपण किया। तो किस देश के सात सैटेलाइट भेजे गए हैं? तो ये भेजे हैं आपके सिंगापुर। तो सिंगापुर देश के जो है सात सैटेलाइटों का जो है सफल प्रक्षेपण किया 30 जुलाई 2023 को। अगला है बिंदेश्वरी पाठक, जिनका निधन 15 अगस्त 2023 को हो गया था, किस संगठन के संस्थापक थे? तो ये थे आपके सुलभ इंटरनेशनल। तो सुलभ इंटरनेशनल के जो है संस्थापक थे बिंदेश्वरी पाठक। आगे सुलभ इंटरनेशनल देख लेते हैं। तो सुलभ इंटरनेशनल की स्थापना 1970 में की गई थी, जिसके द्वारा सुलभ शौचालय शौचालय निर्माण आंदोलन चलाया गया। बिंदेश्वरी पाठक को जो है टॉयलेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। यहीं बात करें उत्तराखंड में टॉयलेट मैन <clears throat> के नाम से किसे जाना जाता है, तो ये जाना जाता है आपका उत्तराखंड के टॉयलेट मैन रमेश भटेजा। किसे? तो रमेश भटेजा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है भारत का पहला three D printed post office कहाँ खोला गया? आपको बताना है भारत का पहला three D printed post office जो है कहाँ खोला गया? तो ये खोला गया आपका बेंगलुरु में 18 अगस्त 2023 को। आगे है सूर्य के अध्ययन के लिए भारत द्वारा भेजे जाने वाला पहला मिशन है। तो भारत ने सूर्य के अध्ययन के लिए कौन सा मिशन भेजा है? तो इस मिशन का नाम है आदित्य एल वन। देख लेते हैं, 2 सितंबर 2023 को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से Aditya L one P S L V C fifty seven rocket को सूर्य के अध्ययन के लिए भेजा गया। अगला पॉइंट है Aditya L one halo orbit में लॉरेंज पॉइंट पर भेजा जाएगा। तो लॉरेंज पॉइंट क्या है? जहाँ पर सूर्य पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण मिलता है उसे कहते हैं लॉरेंज पॉइंट। तो यहीं पर जो है आदित्य एल वन को भेजा जाएगा।
अगला है केंद्रीय जल आयोग के अध्यक्ष श्री के बोहरा के बोहरा ने बाढ़ का पूर्वानुमान लगाने के लिए कौन सा मोबाइल ऐप जारी किया? तो कौन सा मोबाइल ऐप जारी किया? ये है आपका फ्लड वॉच। तो फ्लड वॉच जो है मोबाइल ऐप का जो है मोबाइल ऐप जारी किया। यह जो है बाढ़ की जो है पूर्वानुमान जो है लगाने के लिए जो है इसका उपयोग किया जाएगा। अगला है, आगे देखते हैं, ब्रिक्स का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन 2023 में कहाँ पर संपन्न हुआ? तो ये हुआ आपका जोहान्सबर्ग में। कहाँ? जोहान्सबर्ग में, दक्षिण अफ्रीका का शहर है। 22 से 24 अगस्त 2023 को दक्षिण अफ्रीका की मेज़बानी में जोहान्सबर्ग में आयोजित किया गया। इस सम्मेलन में छह अन्य देशों को शामिल करने का फैसला किया गया। इसमें अर्जेंटीना, ईरान, इथोपिया, सऊदी अरब, मिस्र तथा यूएई, संयुक्त अरब अमीरात शामिल हैं। इन्हें जो है 1 जनवरी 2024 से जो है नए सदस्य के रूप में आमंत्रित किया गया है। इससे जो है ब्रिक्स की जो सदस्य संख्या बढ़कर कितनी हो जाएगी? 11 हो जाएगी। अभी तक कितनी थी? पाँच। चलिए देख लेते हैं ब्रिक्स के बारे में। <clears throat> ब्रिक्स जो है पहले जो है ब्रिक था, जिसकी स्थापना कब होती है? 2009 में। तो पहला ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 16 जून 2009 को ये का टेरिन टेरिनबर्ग रूस में जो है संपन्न हुआ था। वहीं दक्षिण अफ्रीका जो है इसमें जो है जो पांचवा सदस्य देश था, यह जो है 2011 में शामिल किया गया था, जो कि जो तीसरा सम्मेलन था जो सान्य चीन में हुआ था, इसमें जो है इसको जो है शामिल किया गया था। इसके बाद जो है ब्रिक को जो है ब्रिक्स नाम से जाना जाने लगा। चलिए अगला आगे देखते हैं। मतदाता जागरूकता हेतु राष्ट्रीय आइकन किसे नियुक्त किया गया? तो ये किया गया आपका सचिन तेंदुलकर को। राष्ट्रीय मतदान दिवस हर वर्ष जो है 25 जनवरी को मनाया जाता है, ये जो है आपको पता होना चाहिए। अगला है रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष सह सीईओ किसे नियुक्त किया गया? तो ये किया गया है जया वर्मा सिन्हा। तो पहली जो है महिला अध्यक्ष है रेलवे बोर्ड की, तो ये है आपकी जया वर्मा सिन्हा। 2023 का लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को। वहीं 2022 की बात करें तो ये जो है आप ये पुरस्कार दिया गया था मिसाइल महिला के नाम से जो प्रसिद्ध वैज्ञानिक है टेसी थॉमस को जो है 2022 का लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया। आगे देखते हैं, अगला है राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस, तो ये जो है आपका 23 अगस्त को जो है मनाया जाएगा। चंद्रयान तीन की चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग 23 अगस्त 2023 को हुई। इस महान उपलब्धि के उपलक्ष्य में जो है 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की गई। तो जो है अब जो है हर वर्ष जो है 23 अगस्त को क्या किया जाएगा, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाया जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, आगे है महिला फीफा विश्व कप 2023 किसने जीता? तो ये जीता है आपके स्पेन ने। स्पेन ने जो है इंग्लैंड को एक जीरो से हराकर जो है पहली बार जो है जीत हासिल की। अगला है एशियाई हॉकी चैंपियनशिप 2023 किसने जीती? तो किसने जीता है एशियाई हॉकी चैंपियनशिप 2023? तो ये जीता है भारत ने। तो भारत ने जो है किसे हराकर जो है जीता है? तो मलेशिया को चार तीन से जो है हराकर जीत हासिल की। अगला है विश्व एथलीट एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने। तो पहले भारतीय बने आपके नीरज चोपड़ा, जिनका संबंध जो है जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक से है। इन्होंने जो है 88.17 मीटर भाला फेंक कर जो है यह सफलता प्राप्त की। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड, धन्यवाद।